हेलो वेलकम अगेन वेलकम तो यूटूब चैनल ओतंग एगशन तो आज की इस वीडियो के अंदर पर जाने वाले हैं वह त इस एन एक्यूट ट्रेंगल अब एक्यूट ट्रेंगल इस ओल्ड एंगल्स और less than 90 degree ठीक है 90 degree से क्या होते हैं कम होते हैं वह आपकी क्या हो जाते हैं एक्यूट ट्रेंगल हो जाता है लेकिन इसमें तीनों के तीनों जो एंगल है वह आपकी क्या होने चाहिए 90 degree से कम होने चाहिए and second property जो follow करेगा that is इनका जो sum है वो किदन होना चाहिए हमारे पास 180 degree तो आप देखिए अगर आपने बात करें इस example 1 की 65 plus 85 तो इन्हें आप add करेंगे तो 150, 150 plus 30 degree ये हो गया इनका जो sum है आपके पास 180 degree आपकी जो triangle की property follow कर रहा है which is sum of all angles of triangle is 180 degree उसके बाद में जो यहाँ पर देखिए 65 is less than 90 degree 85 is less than 90 degree and 30 degree is less than 90 degree तो यहाँ पर क्या है ये देखिए जो triangle से आपके 90 degree से less है so this triangle is acute triangle ठीक है वैसे अगर आपने बात करें इस second की तो यहाँ पर देखिए आपको कोई भी angle नहीं given है but ये lines ये जो arcs हैं आपको given है अब इस arcs का मतलब क्या है कि ये तीनों की तीनों जो arc हैं क्या है इक्वल है तो यहाँ पर देखिए अगर मैं मानूँ इसे ये 1, 2 and 3 तो ये 3 arcs हैं ठीक है तो total sum होता है 180 degree इसको अगर मैं 3 parts में 3 equal parts में divide करता हूँ तो ये आपके पस आगया 60 degree each मतलब सब हारी के जो angle है यहाँ पर आपके पस क्या है 60 degree है तो ये triangle भी जो आपका क्या हो जाएगा acute triangle हो जाएगा again this is a classification on the basis of angle वीडियो अच्छी लगिए हो तरह से like करें have a nice day bye bye